अप्वागत है दाइस्टेड डपर कोशन है गिव रीजन्स फॉर दफॉल्विंग ऑब्जरवेशन तो क्या ऑब्जरवेशन है एक ऑब्जरवेशन है कि नेफ्ट्रीन बॉल जो है वो समय के साथ जो है वो गायब हो जाते हैं डिसेपियर हो जाते हैं और विल्कुल नहीं इस्तिमान लो कुछ समय के लिए आपने कपडों में जो है यह नेफ्ट्रीन बॉल रखे तो यह आपके कपडों पर रखे रहेंगे और जो है इनको जो है वो इसमें महें होने से बदबू होने से बचाएंगे कुछ समय बाद यह गायब हो जाते हैं कुछ भी नहीं बचता यहां पर जहां यह आपने रखे थे दूसरा यह बुचा है कि यह बताना है कि जो इस पर्फ्यूम की जो इसमेल है वो हम तक कैसे पहुंच जाती है काफी दूरी तक भी पर्फ्यूम की इसमेल हमें काफी दूरी तक भी मनलो कोई शलक पर जा रहा है उसने पर्फ्यूम मेटरियल ऐसा है क्याvoor سब्लाइम sab online vimana कौन से होते हैं सब्लायम वह सब्स्टेंस होते हैं ऐसे पधार्थ जो सॉलिड से सीधे गयस मैं यदक से सीधे सॉलिड में कर्वर्ट हो जाते है तो ऐसे जो मेटरियल होते है वो sublime होते हैं तो यह sublime है तो यह solid से सीधा क्या हो जाता है gas में बदल जाता है बिना कोई liquid state में जाए या कुछ भी सेस नहीं बचता बस एक simple बात याद रखने है यह sublime है इसमें sublimation होता है इस process को हम कहते है sublimation उधर्व पातन हिंदी में कहा जाता है sublimation जब solid से जैसे आपने एक example पढ़ा होगा ठीक है camphor का कपूर जो होता है वो भी एक sublime है तो वो भी सीधे ठोस से जो है gas में बदलता है और gas से ठोस में यह solid से gas और gas से solid बनते हैं तो यह sublime है main word इसको यहाद रखे है दूसरी बात को समझ लिए दूसरी बात क्या है कि हमें gas की perfume की जो smell है वो दूर तक क्यों आ जाती है perfume की smell इसलिए दूर तक आ जाती है क्योंकि इन में volatile solvent होते हैं तो volatile solvent होते हैं जो तेजी से diffuse होते हैं तेजी से diffuse होते हैं और इसलिए जो है इनकी जो smell है वो बहुत दूर तक पहुत जाती है ठीक है काफी दूरी तक इनकी smell चले जाती है कारण है यह वालटाइल solvent है और यह बहुत तेजी से diffuse होते हैं ठीक है तो यह बाते याद रखेंगे ठीक है clear ओके थैंक्स फोर वाचिंग